हाय दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग कुशल मंगल होंगे इस महामारी के बीच। एक न्यूज़ थी, मुझे बहुत अच्छी लगी, इसीलिए सोचा कि आपके साथ डिस्कस कर लूँ अलग से। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये एक हिंदुस्तान टाइम्स की आर्टिकल है। ये मिज़ोरम स्टेट की एक न्यूज़ है, बहुत चौंकाने, बेहद चौंकाने वाली है, इवन बहुत हद तक सही भी है, ठीक है। तो जो न्यूज़ है अभी मिज़ोरम के जो Sports Minister है रॉबर्ट रोमाविया रॉयते, इन्होंने डिक्लेयर की है कि इन, इनके खुद के कॉन्स्टिट्यूएंसी में, इनके खुद की कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो है Aizawl east two, Aizawl east two है इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी। इन्होंने डिक्लेयर किया कि इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जिस किसी भी फैमिली में सबसे ज़्यादा बच्चे होंगे उनको वन लाख का रिवॉर्ड दिया जाएगा। समझ रहे हैं, वन लाख का रिवॉर्ड दिया जाएगा उनको। क्योंकि अभी जो है देखिए ये इनडायरेक्टली और डायरेक्टली, इनडायरेक्टली या डायरेक्टली ही कर रहे कर रहे हैं ये ये डायरेक्टली ही पॉपुलेशन ग्रोथ की बात कर रहे हैं। तो मिज़ोरम की बात करें तो वहाँ पॉपुलेशन जो है ना वो मिज़ो पॉपुलेशन एक सीरियस कंसर्न बन चुका है। वहाँ पे आपको जैसे पता होगा कि अभी जो पॉपुलेशन है वहाँ बहुत ह्यूज डिक्लाइन हो रहा है उनके पॉपुलेशन में। उनकी जो मिज़ो ट्राइब्स के लोग हैं उनकी भी बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रही है। तो इसी को बढ़ावा देने के लिए, पॉपुलेशन ग्रोथ को बढ़ावा देने के लिए इनको Sports Minister ने ऐसा अनाउंस किया है, डिक्लेयर किया है। और अगर सोचा जाए दूसरे स्टेट्स के पर्सपेक्टिव से सोचा जाए तो दूसरे स्टेट्स जहाँ पर हमारे दूसरे इंडियन स्टेट्स पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की बात कर रहे हैं, यहाँ पर ये पॉपुलेशन ग्रोथ की बात कर रहे हैं। आपको याद होगा कि हिमंत बिस्वा शर्मा जो कि आसाम के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने अभी एक लॉ लाने की बात की है जिसके तहत ऐसे लोग जिनकी फैमिली में दो बच्चे होंगे उन्हीं को सरकार के द्वारा लाई गई सेवाओं की सेवाओं का सु, की सुविधा मिलेगी, ठीक है। तो ऐसा लॉ भी वो लाने वाले हैं पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए। तो उसी के विपरीत मिज़ोरम ऐसा कर रहा है। और देखिए मिज़ोरम के जो चीफ मिनिस्टर हैं, सॉरी जो Sports Minister हैं, उन्होंने एक बात कही है कि देखिए किसी भी देश के लिए या फिर किसी भी राज्य के लिए, स्टेट के लिए मिनिमम जितनी पॉपुलेशन की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, वेरियस फील्ड्स में डेवलप करने के लिए, वेरियस फील्ड्स में डेवलपमेंट को पाने के लिए मिनिमम जितनी ऑप्टिमम नंबर ऑफ पॉपुलेशन की जितनी ज़रूरत पड़ती है उतनी भी मिज़ोरम में है नहीं। क्योंकि यहाँ पर जो पॉपुलेशन है वो ह्यूज, मतलब क्या करें, ह्यूज क्या कहे, ह्यूज रेट में पॉपुलेशन डिक्लाइन डिक्लाइन हो रहा है हर प्रतिदिन, ठीक है। तो इसी कारण से अभी इस चीज़ को, पॉपुलेशन ग्रोथ को बढ़ावा देने के लिए इवन इन्होंने क्या किया है, यहाँ के जो मेजर ऑर्गेनाइजेशंस हैं जैसे यंग मिज़ो एसोसिएशन है, इवन जो चर्चेस हैं यहाँ के, उनको भी कह दिया गया है कि आप भी एडवोकेट कीजिएगा, इवन एनफोर्स कीजिएगा, ठीक है, पॉपुलेशन ग्रोथ को, लोगों को समझाइएगा पॉपुलेशन ग्रोथ के लिए। तो ये थी ये न्यूज़, थोड़ी चौंकाने वाली ज़रूर है, पर हाँ मिज़ोरम के लिहाज से ये सही है।
बात कर ले मिजोरम की, इसकी कैपिटल है एजॉल, इसके चीफ मिनिस्टर है जोरामथांगा, इसके गवर्नर है श्रीधरन पिल्लई जी। और मिजोरम की स्टेट की बात करें तो देखिए ये पहले तो आसाम 1972 से पहले ये आसाम की एक यूनियन टेरिटरी हुआ करती थी। हालांकि 1972 के बाद ये एक sorry sorry I am sorry 1972 से पहले ये आसाम का एक पार्ट हुआ करता था, ठीक है। हालांकि 1972 के बाद ये एक यूनियन टेरिटरी बन गई थी, इसको अलग कर दिया गया था। परंतु 1987 में एक मिजोरम पीस अकॉर्ड हुआ था, 1986 में, सॉरी 1986 में एक मिजोरम पीस अकॉर्ड हुआ था। ये हुआ था government of India and MNF के बीच। MNF means Mizoram national front, इनके बीच एक अकॉर्ड हुआ था मिजोरम पीस अकॉर्ड 1986। और इसी के तहत 1987 में मिजोरम को twenty twenty third state of India declare किया गया था। ओके, चलिए मिलते हैं current affairs की शो में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। चलिए बाय बाय, टेक केयर, Jai hind दोस्तों।